जब भी हम अपनी वेबसाइट बनाते हैं blogger या WordPress में तो दिमाग में दो चीजें जरूर घूमती है, यूनिक आर्टिकल और high traffic. यूनिक आर्टिकल के ऊपर तो मैं बहुत सारे videos बना चुका हूँ, प्लेलिस्ट भी बना चुका हूँ, पर ऐसे कौन से keywords को यूज करेंगे जिनमें अच्छा खासा सर्च वॉल्यूम है, मतलब जिस पे traffic काफी ज्यादा है, वही मैं आज आपको बताने वाला हूँ। अगर आप उन keywords को यूज करेंगे तो आपकी वेबसाइट में भी high traffic आएगा। मैं हूं vedant और वेलकम है आपका techno vedant चैनल में। आज मैं आपको चार keywords बताऊंगा जिनके अंदर high traffic आता है। सबसे पहला कीवर्ड यहां पर आप देखेंगे रिलायंस डिजिटल, ये नाम सारे ही जानते हैं और आप देखेंगे 1.2 मिलियन का इसके अंदर traffic आ रहा है और कीवर्ड डिफिकल्टी भी इसकी बहुत डाउन है और जितना भी traffic आ रहा है मैक्सिमम वो इंडिया से आ रहा है और जिसके अंदर क्लिक के चांसेस साढ़े नौ लाख तक है। सिर्फ आपने रिलायंस डिजिटल को यूज नहीं करना है, इसके साथ आपने एक चीज मतलब एक कीवर्ड और ऐड करना है जो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। नीचे व्यू ऑल पे मैंने क्लिक करा और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास 1600 से ज़्यादा keywords की लिस्ट आ गई है जिसमें मैं पहले ही कीवर्ड डिफिकल्टी 22 ऐड कर चुका हूँ और उन keywords में 1.6 मिलियन का traffic आता है। अच्छे खासे आपको keywords मिलेंगे, कीवर्ड डिफिकल्टी कम है, high traffic आ रहा है और इसमें ग्लोबल सर्च वॉल्यूम कितना है, traffic पोटेंशियल कितना है, सीपीसी कितना है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ से मिल जाएगी। अब चलते हैं अपने सेकंड कीवर्ड की तरफ, वो भी ऑनलाइन शॉपिंग से रिलेटेड है और उसमें भी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा traffic आ रहा है, मतलब high traffic आएगा। सेकंड high traffic कीवर्ड है हमारा क्रोमा। क्रोमा में भी जाके लोग शॉपिंग करते हैं और इसमें कीवर्ड डिफिकल्टी देखेंगे सिर्फ 10 है, बहुत ईजी है। 9 लाख के आसपास इसमें traffic आ रहा है और बहुत अच्छे इसके अंदर क्लिक्स आते हैं और मैक्सिमम traffic आपको इंडिया से ही मिलेगा। व्यू ऑल पे मैंने क्लिक करा और यहाँ पे भी कीवर्ड डिफिकल्टी लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। 15,000 के आसपास इसमें keywords है और मैक्सिमम कीवर्ड डिफिकल्टी आप देखेंगे जीरो है और कितना high traffic आ रहा है और सीपीसी आप देखेंगे बहुत अच्छा मिल रहा है। कुछ कुछ ऐसे keywords होते हैं जिसमें सीपीसी बिल्कुल भी नहीं मिलता, पर उसकी कीवर्ड डिफिकल्टी भी अच्छी होती है और उसके अंदर traffic भी आ रहा होता है, मतलब सर्च वॉल्यूम भी काफी अच्छा है। तो उस केस में मैं हमेशा एक ही बात बोलता हूं कि ऐसे keywords को भी यूज करें, सीपीसी के चक्कर में ऐसे keywords को मिस ना करें। इंटरनल लिंकिंग करी होगी, अगर इंटरनल लिंकिंग नहीं भी करी, कोई ऐड पे भी क्लिक करेगा तो भी उसका सीपीसी आपको जरूर मिलेगा। थर्ड कीवर्ड है विजय सेल्स। कीवर्ड डिफिकल्टी 12 है, 4 लाख के आसपास इसमें सर्च वॉल्यूम आ रहा है जिसमें से 3,18,000 मतलब 3,20,000 तो इसके अंदर क्लिक्स आते हैं। traffic पोटेंशियल इसके अंदर बहुत अच्छा है और मैक्सिमम traffic इंडिया से आ रहा है। व्यू ऑल पे मैंने क्लिक करा और यहाँ पर आप देखेंगे मेरे को कोई कीवर्ड डिफिकल्टी लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। 6000 कीवर्ड में लगभग 8 लाख का traffic आ रहा है और कीवर्ड डिफिकल्टी आप इन सबकी देख सकते हैं।
मैक्सिमम यहाँ पे आपको फाइव से ज़्यादा नहीं मिलेगी और जिसके अंदर traffic भी अच्छा आ रहा है, सीपीसी भी अच्छा मिल रहा है और सारी डिटेल्स आपको यहाँ से मिल जाएगी। ये जितने भी कीवर्ड्स होते हैं इनको लॉन्ग टेल में ज़रूर कन्वर्ट करें, पर जो आपका प्राइमरी मेन कीवर्ड होता है उसे स्टार्टिंग में रखें, बीच में या लास्ट में ना रखें। जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आपको ये सारे कीवर्ड्स सिंगल सिंगल यूज नहीं करने, अगर आप इनके आगे एक कीवर्ड और लगा देंगे तो वो सोने पे सुहागा हो जाएगा। अब वो कौन सा कीवर्ड है और कैसे उसे ऐड करेंगे अब मैं आपको वो बताता हूँ। फोर्थ हमारा कीवर्ड है ऑनलाइन शॉपिंग। अब जो हमारा सबसे पहला कीवर्ड था रिलायंस डिजिटल, अगर इसके आगे आप ऑनलाइन शॉपिंग लगा देंगे तो आप देखेंगे फ्रेंड्स आपका जो ऑनलाइन शॉपिंग है भले उसकी कीवर्ड डिफिकल्टी ज़्यादा है पर एटलीस्ट आप उस कीवर्ड को यूज़ कर रहे हैं आने वाले टाइम में। अगर इस कीवर्ड पे आपकी website रैंक कर गई तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा इसके अंदर traffic आने वाला है। ऑनलाइन शॉपिंग का तो traffic आएगा, प्लस जो मेन कीवर्ड है उसका भी traffic आएगा। जैसे Reliance digital online shopping, Croma online shopping, plus Vijay sales online shopping. और ऑनलाइन शॉपिंग में आप देखेंगे traffic पोटेंशियल 5 मिलियन तक है। और जैसे ही मैंने व्यू ऑल पे क्लिक करा, कीवर्ड डिफिकल्टी मैं 20 ऑलरेडी सेट कर चुका हूँ और यहाँ से भी आपको ऑनलाइन शॉपिंग के बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। जितने भी ये Croma, Reliance digital, Vijay sales होते हैं, इन सब की website होती है और इन सारी website में ऑनलाइन शॉपिंग की ऑप्शन होती है। फॉर एग्जाम्पल आप एक लैपटॉप के ऊपर पोस्ट लिख रहे हैं, मैंने इस लैपटॉप का एग्जाम्पल ले लिया। आप डायरेक्ट अपनी website में एक आर्टिकल लिखेंगे जिसमें रिलायंस डिजिटल ऑनलाइन शॉपिंग, उसके बाद वो वाला टाइटल होगा, मतलब उस प्रोडक्ट का नाम होगा जिसे आप सेल कराना चाहते हैं, और डायरेक्ट आप इस पेज का लिंक दे दें। अगर एफिलिएट मार्केटिंग है तो बेनिफिट मिलेगा, अगर नहीं है तो भी आपको बेनिफिट मिलेगा। अब आपको ये कीवर्ड्स कहाँ से और कैसे मिलेंगे मैं आपको वो बता देता हूँ। जैसे आप पोस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, पेज को नीचे करेंगे तो यहाँ पे टाइमर चलेगा। टाइमर फिनिश होते ही friends click here to download लिखा आएगा, जिप फॉर्मेट में आपकी फाइल आएगी। आप जैसे ही इसे एक्सट्रैक्ट करेंगे फोल्डर आएगा, उस फोल्डर में आपको चारों कीवर्ड्स की लिस्ट मिल जाएगी। सीएसवी फॉर्मेट में है तो आपके सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल इंस्टॉल होना ज़रूरी है, या फिर आप गूगल शीट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।